नमस्कार दोस्तों, JRB solution में आपका एक बार फिर स्वागत है। तो दोस्तों, जो sitting arrangement एक टॉपिक चल रहा है, इसमें आज अगला पार्ट देखते हैं। तो दोस्तों जैसे आरबीआई असिस्टेंट मैनेजर 2006 में आया हुआ क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में किस तरीके से रेलवे में या ग्रुप डी में या NTPC में और आपके सभी स्टेट लेवल and national level के जो एग्ज़ाम होते हैं, कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, उनमें कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो दोस्तों मैं इसको आपको बता दूँगा इसमें। तो चलिए दोस्तों आज पहले क्वेश्चन करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है, A B C D E F और जी केंद्र की ओर मुँह किए हुए बैठे हैं, एक वृत्त में बैठे हुए हैं। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले क्या करना है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, वृत्त। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, वृत्त बनाएँगे। दोस्तों ये हमारा वृत्त बन गया। अब क्वेश्चन कह रहा है, तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया है, दोस्तों और क्लासेस देखना हो तो आप मेरे पिछले वीडियो में देख सकते हैं, पिछली वीडियो है प्लेलिस्ट में। आपको सबसे पहले ऐसे बनाना है, क्यों बनाना है मैं अभी आपको बताऊँगा। अब क्वेश्चन में देखना है, ए और जी के बीच में डी बैठा है। दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक वृत्त में बैठे हैं सभी, अब ए और जी के बीच में डी बैठा है। अब आगे पढ़ेंगे, जी के दाएँ तरफ एफ दूसरा बैठा है। तो दोस्तों हमें पहले इसमें कॉन्सेप्ट थोड़ा सा बता देता हूँ। कॉन्सेप्ट ए है कि आपका दायां, जैसे जी बोल रहा है दाएँ तरफ एफ बैठा है, तो दायां किस साइड आएगा, इस ओर ही आएगा ना, क्योंकि हमेशा यहाँ से, यहाँ से यदि हम हमेशा यहाँ से स्टार्ट करेंगे, किसी जब किसी को बिठाना हो तो हम यहाँ से बिठाएँगे, तो यहाँ से दायां किस ओर आएगा, यहाँ पर, और यहाँ से बायां किस ओर आएगा, यहाँ पे ये आएगा, यहाँ पर दायां और यहाँ पे आएगा बायां। तो दोस्तों इसमें क्या करना है, तो दोस्तों किसी भी क्वेश्चन में रीजनिंग के अपने ऊपर इमेजिंग करना है आपको, यानी क्वेश्चन का रीजनिंग का मतलब ही होता है इमेजिंग करना, अपने ऊपर इमेजिंग करना। जैसे जी कहा कह रहा है कि दाएँ तरफ दूसरा बैठा है, लेकिन जी कहाँ बैठा है, ए और जी के बीच में डी बैठा हुआ है, तो दाएँ तरफ दूसरा, यानी इस साइड यदि इधर बैठा होगा कोई व्यक्ति तो उसका दाएँ तरफ कहाँ पर होगा, यहाँ पर, लेकिन दूसरा बैठा है तो दाएँ तरफ यहाँ पे पहला एक और पर्सन बैठा होगा और फिर यहाँ पे दूसरा, यानी फर्स्ट यहाँ सेकंड, तो ये हो जाएगा दाएँ से दूसरा। तो दोस्तों हमें क्या बता रहा है, पहले ही, तो हम ए को सबसे पहले ए को बिठा देते हैं, हमने यहाँ पर ए को बिठा दिया। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए और जी के बीच डी बैठा है, तो बीच में बैठा है ना तो हमने यहाँ पर, यहाँ कहीं बैठा होगा, क्योंकि जी जी को हमने बिठा दिया यहाँ पर, और यहाँ पर बैठा है डी। तो दोस्तों ये बैठा है डी। आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन क्या कहता है? तो दोस्तों आगे क्वेश्चन कहता है कि जी के दाएँ तरफ़ एफ़ दूसरा बैठा है। तो जी के दाएँ तरफ़ यानी बीच में कोई बैठा हुआ होगा पक्का, क्योंकि क्वेश्चन कह रहा है कि दूसरी एफ़ के दाएँ तरफ़ दूसरा, तो एफ़ का सॉरी जी का दाएँ कहाँ पे आएगा? जी के दाएँ तरफ़ एफ़ दूसरा बैठा है, तो जी का दाएँ कहाँ से आएगा दोस्तों? यहाँ पर आएगा। ये हुआ ना जी का दाएँ। आप इमेजिन कीजिए, यहाँ पर आप बैठ के देखिए, आप इमेजिन करिए अपने आप से कि आप कहाँ पर बैठे हो। आप, आपका दाएँ इधर आएगा और बायां इधर आएगा, तो यहाँ पर बिठा दिया हमने एफ़ को। अब आगे क्वेश्चन क्या कहता है, और एफ़ के दाएँ दूसरा बैठा है ई, तो एफ़ के दाएँ, तो दोस्तों एफ़ का दायां कहाँ कहाँ पर आएगा? तो दोस्तों एफ़ का दायां भी यहाँ पर ही आएगा। और क्वेश्चन कह रहा है कि एफ़ का दाएँ ई दूसरा बैठा है, तो पहले तो कोई बैठा होगा, उसके बाद ई बैठा है, तो हमने ई को यहाँ पर बैठाया है क्योंकि दूसरा बोला है, हमने दूसरा यहाँ पर बैठा दिया। अब आगे पढ़ते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन, जी के एकदम पड़ोस में सी नहीं है, तो दोस्तों हमारा ई हो गया। हमें करना क्या था? तो दोस्तों हमारा ए बैठ गया। दोस्तों हम पहले देख लेते हैं, देखो ए, ए बैठ गया, ठीक है, ए बैठ गया, जी बैठ गया, जी बैठ गया, ए डी बैठ गया, डी के बाद एफ भी बैठ गया, एफ के बाद ई भी बैठ गया। तो हमारे पास बचा क्या? बी और सी दो बचे ना हमारे पास, एक बी और एक सी, तो हमें इन दोनों को बिठाना है। पहले हम एल्गोरिथम में ही, दोस्तों हमेशा याद रखना कि पहले एल्गोरिथम बनाना, यदि आपका ये एल्गोरिथम अच्छा बन गया, सही बन गया, तो आपको क्वेश्चन करने में मात्र पाँच सेकंड का टाइम भी नहीं लगेगा। तो दोस्तों देखते हैं बी, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जी के एकदम पड़ोस में सी नहीं है। यदि जी के पड़ोस में सी नहीं है तो क्या होगा, हमारे पास एक ऑप्शन ही तो रह रहा है बी, तो यहाँ पर हम बी को बैठा देंगे। अब हमारे पास क्या बचा हुआ है, सी। तो आई होप दोस्तों सी यहाँ पर, सी यहाँ पर ही आएगा, सॉरी सी यहाँ पर आएगा। तो दोस्तों ये हमारा एल्गोरिथम बनता है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन को। तो दोस्तों ये हमारे रहे क्वेश्चन। अब हम देखते हैं क्वेश्चन में क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ई के एकदम बाएँ कौन बैठा है। तो दोस्तों आपको ई पे जाना है, ई का बायां बताना, तो आप ई पर इमेजिंग करिए कि आप बैठे हो ई, तो ई पर इमेजिंग करिए कि आप किस ओर बैठे हो।
तो ये ई रहा, ये ई है, आप ये बैठे हो तो आपका क्वेश्चन में क्या पूछा है? बायां, एकदम बाएँ। तो दोस्तों ई का दाएँ तो इधर इधर आएगा ना, ई का दाएँ तो यहाँ पर आएगा और ई का बायां किधर आएगा? यहाँ। तो एकदम पास में कौन है? सी। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या आएगा? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, आई होप आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्न में से कौन सा सही कथन है? तो दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है? फ़र्स्ट टॉपिक आंसर देखेंगे हम यहाँ पे। ए के दाएँ तरफ़ दूसरा जी है, ऐसा क्वेश्चन हमेशा आंसर सही होगा, ये भी याद रखना। ए के दाएँ तरफ़ दूसरा जी है, तो दोस्तों देख लेते हैं ए के दाएँ तरफ़, ठीक है, ए का दाएँ यही हुआ और ए के दाएँ तरफ़ दूसरा जी है, सही है। अब सेकंड पढ़ते हैं, डी के दाएँ तरफ़ दूसरा बी है, डी के दाएँ तरफ़, तो दोस्तों ए जी है और फिर बी, तो दूसरा ही हुआ, ये भी सही है। ई के बाएँ तरफ़ दूसरा एफ़ है, तो दोस्तों ई, ई के बाएँ तरफ़, यहाँ पर हम दाएँ से चल रहे थे और यहाँ पे चल रहे थे हम बाएँ से, तो दोस्तों यहाँ पे क्या आ जाएगा? ई के बाएँ तरफ़ एफ़ है। तो दोस्तों हमारा ये तीनों क्वेश्चन सही है, तो आंसर क्या आएगा? उपरोक्त में से सभी। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित समूह में से किसमें तीसरा सदस्य पहले और दूसरे के बीच बैठा है? तो इसमें बताना है हमें कि कौन सा सदस्य है वो पहले और दूसरे के बीच बैठा है। तो ए ई ए डी बीच में, तो हम देखेंगे ए रहा, ई ए डी। तो दोस्तों क्वेश्चन कह रहा है हमें तीसरा सदस्य, तो हमें सिर्फ़ तीसरा वर्ड ही देखना है। पहले और दूसरे के बीच में बैठा क्या? डी ई और ए के बीच में बैठा? नहीं बैठा, गलत, ये आंसर नहीं आएगा। डी देखते हैं, बी डी और जी के बीच में बैठा का, ए डी और जी है, बी के बीच में बैठा है, डी और जी, बी बीच में नहीं बैठा। ए और डी के बीच में बी बैठा क्या? ए रहा ए और ए रहा डी, इनके बीच में बी बैठा नहीं बैठा। जी ए और डी के बीच में जी बैठा क्या? तो यहाँ पर हम देख लेंगे ए ए ए रहा और ए डी रहा, जी नहीं है। तो दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा इनमें से कोई नहीं, हमारा एक भी आंसर मैच नहीं कर रहा। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है सी और ए के बीच कौन बैठा है? तो दोस्तों ए सी रहा और ए ए रहा, ए के बीच कौन बैठा है? ई। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। दोस्तों जी के एकदम दाएँ कौन बैठा है? तो दोस्तों जी, जी का दाएँ कहाँ पर है? यहाँ पर, तो एकदम दाएँ यानी जी के जस्ट पास में। तो जी के जस्ट पास में कौन बैठा है? बी बैठा हुआ है। तो दोस्तों क्या आ जाएगा इसका आंसर? बी आ जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मैं बताया कि आपको इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक एल्गोरिथम बनाना पड़ेगा और एक एल्गोरिथम के बाद जैसे आप, अ, रेलवे में करोगे तो रेलवे में आपके लिए एक क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, ये चारों पांचों ना आकर एक क्वेश्चन ही पूछा जा सकता है इस एल्गोरिथम के बाद। तो आपको ऐसा ही एल्गोरिथम बनाना पड़ेगा दोस्तों, ऐसा एल्गोरिथम बनाना पड़ेगा, उसके बाद एक आंसर देना पड़ेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना JRB solution को। So guys thank you, thank you for the watch.